तो कियाल चाल दोस्तों मेरा नम है सानू Axis Bank Credit Card को लेकर एक Bad News निकल के आ रहा है जो Axis Bank का Co-Brand Credit Card है जैसे Flipkart Axis Bank Credit Card Axis Bank का A.C.E. Credit Card जो Google Pay के साथ में आता है इसके अलवा Axis Bank का Free Recharge Credit Card इन सभी कार्ड से रेलेटेड एक Bad News है और आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि क्या Bad News है तो आप इस वीडियो को लाश्ट तक जोड देखेगा बड़ दोस्तों से पहले एगर आप हमारे चैनल पने होंगे चैनल को सबस्क्राइब रूप कीजिएगा बगल में एक बाला कनाएगा उसको भी प्रेस कर लिजिएगा और इस वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ में जरूर सेर कीजिएगा आप मुझे इस्टरग्राम पर भी मैसेज़ कर सकते हैं लिक आपको डिस्क्रिप्षन में मिल जाएगा दोस्तों एक्सिस बैंक को ब्रांट क्रेडित कार को लेकर बेड निवज है जो फिलिप कारड का एक्सिस बैंक क्रेडित कार आता है और Axis Bank का Free Recharge जो Credit Card आता है ये सभी Credit Card जोए Axis Bank का को Credit Card होता है यानि Axis Bank ने इन सभी Company के साथ मिलकर एक Credit Card launch किया है यही सब Credit Card से जोए एक Bad New Unical क्या रहा है Axis Bank ने एक Notification जारी किया है जिसमें लिखा हुआ है Revision on Interest Rate Applicable on Axis Bank Credit Cards यहाँ पर दोस्तों साब साब पता चल रहा है कि Axis Bank का Credit Card का Interest Rate में जोए कुछ Change किया गया है जो Interest Rate में Change किया गया है यह जोए 1 September 2021 से लागू होगा एक साइड में आपर देख सकते हैं प्रोडक्ट लिखा हुआ है जिसमें आपको जोए Credit Card का नाम लिखा हुआ है Axis Bank Flip Card Credit Card Axis Bank AC Credit Card Axis Bank Free Recharge Credit Card और फोर्थ नमबर में एक और है Axis Bank Free Recharge Plus Credit Card और यहाँ पर एक साइड में लिखा हुआ है Old Rates और दूसरे साइड में लिखा हुआ है New Rates Effective 1 September 2021 Axis Bank का जो Credit Card है उसका जो पहले Interest Rate था यानि Old Rate था यहाँ पर देख सकते है 3.40 पर मन्त और Annual जो है 49.36% यह Interest Rate जो है पहले का है लेकिन 1 September 2021 से इसे बढ़ा कर 3.6% पर मन्त और Annual जो है 52.16% कर दिया जाएगा 1 September 2021 से अगर आप Credit Card का बिल जो है पैमेंट कर देते हैं Due Date से पहले ही तो आपको जो है कोई भी Interest Rate नहीं देना होगा लेकिन अगर आप अपना Credit Card का बिल पैमेंट नहीं करते हैं Due Date से पहले अगर आपको एक दिन भी लेट हो जाएगा तो आपको जो है यह चार्ज देना होगा जो काफी जाजा चार्ज है तो आपको यहाँ पर ध्याँ रखना है कि आपको अपना Credit Card का बिल को पैमेंट कर देना है Due Date से पहले ही तो Axis Bank का Credit Card को लेकर यही एक Bad News था जो मैंने आपको बता दिया है अगर वीडियो पसंदा है इस वीडियो को एक Like कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर कीजिएगा ताकि दोस्तों और भी लोगों को जानकारी मिल सके कि Axis Bank का जो Credit Card का चार्ज को जो है इंक्रीज कर दिया गया है और अगर आप हमारे चैनल पने होगे चैनल को सबस्क्राइब रुकिजिएगा वगल में एक बाला कनाईगा उसको भी प्रेस कर लिजिएगा दोस्तों अगर आप लोग कुछी पूछना कोई भी प्रॉलम आरा नीचे में कमेंट कर सकते हैं आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं मिलते हैं आप से किसी नेक्स्ट वडियो